हमारे साथ मेहमान जो जुड़ चुके हैं उनका तारुफ मैं आपसे कराता हूं। अब चार खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ में जुड़ चुके हैं। इस वक्त हैं ए के मिश्रा जी, भारतीय राजनीति पर जिनकी टिप्पणियां और जिनका विश्लेषण आप अक्सर टीवी डिबेट में सुनते आए हैं। आज वो बताएंगे कि किस तौर पर इस चुनाव का महत्व है और कैसे इसको समझा जाए, घरों से लोग सुबह कम क्यों निकले। हमारे साथ में भारतीय जनता पार्टी के नेता अनिरुद्ध सिंह जी और प्रवक्ता के तौर पर यहां पर हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। स्वागत है आप दोनों लोगों का सर। और हमारे साथ में अनामिका जी, डॉक्टर साई अनामिका जी, CONGRESS पार्टी के नेता और CONGRESS पार्टी की बातें यहां पर रखेंगे और बताएंगे कि आखिर बिखरा हुआ जो विपक्ष है उसके बीच में जो CONGRESS पार्टी मौजूदा वक्त में जो स्थिति है राजनीति की, उसकी उसकी जो धुरी है, उसकी जो सियासी जमीन है बिखरी हुई जिस तरीके से है, वो कैसे समेटने की कोशिश की गई, कैसे ठीक करने की कोशिश की गई। और थोड़ी ही देर में हमारे साथ में जुड़ेंगे वरिष्ठ पत्रकार समीर जी। आप सभी लोगों का शुक्रिया के साथ में स्वागत है। शुरुआत में ए के मिश्रा जी आपसे ही करना चाह रहा हूं। आ, तीन बजे तक का जो आंकड़ा चुनाव आयोग के जरिए आया, पचास फीसदी HARYANA के अंदर और तैंतालीस फीसदी MAHARASHTRA के अंदर, आप संतुष्ट हैं कि बेहतर है या फिर आपको लग रहा है कि पिछली बार के चुनाव के मुकाबले ये रुक सकता है, कम हो सकता है?
देखिए, पिछली बार के चुनाव के हिसाब से देखें तो रेशियो सही चल रहा है और मुझे लगता है ये उतना ही जाएगा लगभग लगभग जितना पिछली बार हुआ था। लेकिन सवाल ये है कि मैं संतुष्ट हूँ कि नहीं, तो मैं संतुष्ट नहीं हूँ। 80 प्लस अगर ये जाता ना तो मैं इसको मानता कि हाँ लोग बड़े उत्साहित हैं। इसको कहीं ना कहीं आप वो एक, एक, एक एक्स्ट्रा उत्साह जो होता है ना, मैं उसको उस तरीके से नहीं देखता हूँ। ये रूटीन है, रूटीन वे में जो लोग थोड़ा सा भी पॉलिटिकल उसमें एक्टिव है उस हिसाब से वो लोग चल रहे हैं। दूसरी चीज़, जब्बार, आपका एक सवाल बड़ा सही था आपके ओपनिंग में, जिस, जिसको कि मैं जल्दी से बताना चाहूँगा। ये चुनाव क्यों इंपॉर्टेंट है, ये चुनाव दूसरे चुनावों से क्यों डिफरेंस है? देखिए, फर्क ये है, मैं इस चुनाव को कैसे देखता हूं, मैं उस चुनाव को ऐसे देखता हूं कि अब की बार अगर विपक्ष जरा सा भी मजबूत हुआ या बड़ा आश्चर्यचकित कर देने वाला जो है रिजल्ट आ गया, विपक्ष के फेवर में चला गया, तो ये इस चीज का इंडिकेशन होगा कि BJP के लिए भी हवा बदल रही है, टेस्ट बदल रही है, यानी उनको चेंज करना चाहिए। दूसरा चीज, नहीं नहीं मैं अभी बताऊंगा।
मगर ऐसा ऐसा लग रहा है आपको? जी,
दूसरा चीज ये है कि अगर विपक्ष के फेवर में नहीं गया और फिर विपक्ष की वही दुर्गति हो गई, तो विपक्ष को फिर से सोचना चाहिए कि लगातार पांच छह साल से जिस प्लेटफॉर्म को वो आधार बना के, जिन मुद्दों को आधार बना के जो रणनीति अपना रहे हैं, अब उसकी उनको इतिश्री कर देनी चाहिए। आप इनका घोषणा पत्र देखिए, पक्ष का और विपक्ष का, दोनों का, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। एक ने स्टेट लेवल को टच नहीं किया, दूसरे ने स्टेट लेवल को टच करते हुए फ्री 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 दिया है। बहत्तर हजार रुपए न्याय योजना की तरफ से भी दिया था, लेकिन उसको भी लोगों ने नकार दिया और अब की बार भी अगर नकार देती है तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि कहीं ना कहीं देश और जनता का मूड अभी भी BJP के जो या उनके जो फेवर करने वाले जो मुद्दे हैं उस पे हैं, तो मुद्दों को तो बदलना चाहिए। इस पॉइंट से मैं बड़ा इंपॉर्टेंट मानता हूं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। जाहिर तौर पर जो विश्लेषण आपने किया बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसको इस हिसाब से समझना भी, जानना भी बहुत जरूरी है और सभी लोग इसको देख और समझ रहे हैं। आ, मगर अनिरुद्ध सिंह जी, ये जो नंबर्स हैं मतदान के, इसमें कुछ कमी आपको लग रही?
जी।
वो उत्साह जो पहले के चुनाव में देखा था, हालांकि HARYANA में आपकी पार्टी की सरकार है और जिस तरीके से पचहत्तर पार का नारा आप लोगों ने दिया है, ये जो कम लोग निकले, कौन लोग हैं? जाहिर तौर पर आप लोग तो अपने वोटर्स को वोकली उनको प्रोत्साहित करके घरों से निकालने की कोशिश करते हैं,
देखिए, वोटर्स निकल रहे हैं, ऐसा नहीं कह सकते कि उत्साह नहीं, जो लोग वोट कर रहे हैं उत्साह में कर रहे हैं। हो सकता है कमी और ज़्यादा भी पूरा आंकड़ा आने दीजिए, छः बजे के बाद में चुनाव आयोग का पूरा आंकड़ा आएगा, उसके बाद में इसका विवेचना की जाएगी कितना कम हुआ कितना ज़्यादा हुआ। लेकिन देखने वाली ये बात है, नहीं नहीं कोई चिंताजनक की बात नहीं, नहीं।
मगर क्या ये थोड़ा चिंताजनक है कि अगर, अगर तीन बजे तक पचास प्रतिशत आए तो क्या पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत छह बजे तक कवर अप हो पाएगा?
देखिए, वोटर अवेयरनेस का प्रोग्राम, देखिए वोटर अवेयरनेस का प्रो नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि जो आंकड़ा आता है, जैसे तीन बजे का जो आंकड़ा होता है वो वोटर इलेक्शन कमीशन लाइव आंकड़ा नहीं देता है, हमेशा दो घंटे बाद का आंकड़ा देता है। जैसे तीन बजे का आंकड़ा तो उसके एक डेढ़ बजे तक जो हुआ होगा उसके बाद सारी पोलिंग कलेक्ट करके देते हैं, क्योंकि कहीं रूरल एरिया से आ रहा होता है, कहीं कनेक्टिविटी नहीं है वहाँ पे, क्योंकि उसके बाद में सारे रिटर्निंग ऑफिसर के पास आंकड़ा आता है, फिर वहाँ से आंकड़ा सेंटर स्टेट को आता है, स्टेट से फिर सेंटर की इनके पोर्टल पर आता है। तो लगभग एक डेढ़ घंटे के इनके आंकड़ों में फ़र्क होता है। और अभी जब छह बजे तक कंप्लीट आंकड़े आ जाएंगे, सिर्फ आंकड़ों का नहीं है, मैं ये कह रहा हूं कि जो जनता के अंदर एक मूड चल रहा है, मूड ऑफ नेशंस चल रहा है, जो यहाँ पे देखा जा रहा है कि अभी मिश्रा जी ने बोला कि फ्री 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 इनकी थ्योरीज को नकार दे रहे हैं।
ठीक है,
अब लोगों को लग रहा है कि एक ऐसी हम गवर्नमेंट चुने कि जो पिछली सरकार अच्छी रही है, कि उसमें ट्रांसपेरेंट पॉलिसीज रही हैं, गुड गवर्नेंस रहा है, उसमें सारे खेल बंद हुए, कॉन्ट्रैक्ट के खेल, प्रमोशंस के, ट्रांसफर्स के, स्टेट लेवल पे जो प्रॉब्लम्स होती, तो मैं ये नहीं कह रहा हूं हंड्रेड परसेंट कवर हुई है जन, बिल्कुल।
हम इस पर चर्चा करेंगे कि क्या वाकई जनता अपने मुद्दों को लेकर के ही वोट कर रही है या फिर अब अगर ऐसी बात रही तो फिर अब उन मुद्दों को जनता के बीच में राज्यों के चुनाव में लाने की जरूरत क्यों महसूस पड़ी, जिस पर तीन Article370 है या फिर राष्ट्रवाद का मुद्दा है या फिर दूसरे ऐसे मुद्दे हैं। जाहिर तौर पर वो एक अचीवमेंट हो सकता है, मगर उन्हीं पर फोकस BJP को या फिर मनोहर लाल को क्यों ज्यादा करना पड़ा, यह भी एक समझने का विषय है और मैं अपने राजनीतिक विश्लेषक और वरिष्ठ पत्रकार से भी इस पर समझने की कोशिश करूंगा। हमारे साथ में समीर चौगांवकर जी भी इस वक्त जुड़ चुके हैं, स्वागत है सर आपका भी। मगर अनामिका जी, डॉक्टर साई अनामिका जी, ये स्थिति अगर चुनाव के बाद 2019 के बाद लेकर के अब तक अगर देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि 2019 के नतीजों से ही CONGRESS पार्टी निकल नहीं सकी। और मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की जो चुनावी रैलियां, चुनावी सभाएं या तैयारियां रही उसको देख लिया जाए और दूसरी तरफ CONGRESS पार्टी के देख लिया जाए। राहुल गांधी की अगर मैं बात करूं, दो RALLY सिर्फ उन्होंने HARYANA में की है, MAHARASHTRA में उन्होंने सिर्फ पांच रैलियां की है। आपको लगता है कि इस तैयारी के साथ में जनता आप पर पूरा विश्वास किया होगा जनता ने?
देखिए, पहले तो आपको मैं बता दूं, जो मौजूदा जो देश में जो अभी सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, इनकी पोल जो है वो जगजाहिर हो चुकी है। अभी HARYANA में पिछले दिनों प्रधानमंत्री NARENDERMODI जी एक बयान दे रहे थे, चुनावी RALLY को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था कि HARYANA में पानी हम पाकिस्तान से छीन के ला देंगे। तो इस तरह की बेतुका बयान एक प्रधानमंत्री को,
नहीं, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए जो पानी जाता है हम उसे रोकेंगे और वो सारा पानी HARYANA और पंजाब के लोग जो है उसका इस्तेमाल कर सकूंगा।
क्या उनके पास, क्या उनके पास, आपको भी पता है कि यदि पानी के लिए, नदी के बहाव को मोड़ने के लिए क्या उनके पास कोई प्रोजेक्ट है?
हम
जिस तरीके के वो लोक लुभावन वादे करते आए, तो जनता अब उनकी नीतियों को समझ चुकी है। अभी बीते दिनों HARYANA में चुनावी RALLY को संबोधित करते हुए BJP के ही एक नेता का बयान आया कि बटन कोई भी दबाओ लेकिन वोट तो कमल पे ही आएगा। और इस बयान पे चुनाव आयोग की जो चुप्पी है वो सीधे-सीधे किस तरीके से इनके तानाशाही रवैये को जगजाहिर करती है। लेकिन जनता भी जाग चुकी है, जनता को पता है जिस तरीके से इन्होंने जनता के अंदर भय और तानाशाह का माहौल लाया, तो हमें पूर्ण विश्वास है।
ठीक है, ठीक है, हम, हम इस पर चर्चा करेंगे आ, आगे, अब आगे के पलों में और अगले के घंटे में पूरे। मगर हमारे साथ में इस वक्त समीर जी जुड़ चुके हैं। समीर जी, एक मेरा सीधा सवाल है कि ये जो वोट प्रतिशत इस वक्त है वो बहुत ज्यादा संतोषजनक नहीं आ रहा है। जो आंकड़ा होना चाहिए था वो भी दिख नहीं रहा है। हालांकि और बात है कि छह बजे तक कितना हो जाएगा। अब क्या ये उत्साह की कमी वोटर्स के बीच में आई है या फिर ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का वर्चस्व एक तरीके से लोगों के जहन में बैठ चुका है, इसलिए जो BJP का समर्थक है या वोटर है या BJP वालों को ये लगता है कि साहब हम तो जीत रहे हैं, बहुत सारा वोट वोटर उसमें से निकल करके वोट करने नहीं गया, या CONGRESS या दूसरे पार्टियों के जो कार्यकर्ता हैं या जो वोटर्स हैं वो लोग इतना ज्यादा मायूस हैं कि वोट करना जरूरी भी नहीं समझा।
अ, मैं आपको एक बात बता दूं, जो MAHARASHTRA के वोटिंग पैटर्न का सवाल है तो 1 मई 1960 को MAHARASHTRA की स्थापना हुई थी और तब से लेके आज तक जितने भी विधानसभा लोकसभा चुनाव हुए तो MAHARASHTRA में वोटिंग का जो पैटर्न रहता है वो इसी तरह का रहता है।
जी, ऐसे ही रहता है। जी।
पहले के हाफ में बहुत कम वोटिंग होती है और बाद में वोटिंग बढ़ जाती है। और आप इसको MAHARASHTRA के अगर वोटिंग पैटर्न को आप देखें तो HARYANA से अपन कंपेयर नहीं कर सकते, HARYANA एक बहुत छोटा स्टेट है और MAHARASHTRA बहुत बटा हुआ है। गढ़चिरौली इलाका भी MAHARASHTRA में आता है जहाँ पे काफ़ी नक्सलाइट का एरिया माना जाता है। तो मुझे लग रहा है कि देर शाम तक इस वोटिंग परसेंटेज काफ़ी बढ़ेगा और मोरलेस जो पिछले साल चुनाव का वोटिंग परसेंटेज रहा था एवरेज उतना ही वोटिंग परसेंट आएगा। हाँ, महाराष्ट्र से ये उम्मीद नहीं कर सकते,
करीब छिहत्तर प्रतिशत वोट हरियाणा के अंदर हुआ था पिछली बार।
बिल्कुल, लेकिन महाराष्ट्र में छिहत्तर परसेंट
आपको लगता है कि अगर चार बजे तक, अगर चार बजे तक पचास प्रतिशत हुआ है तो कवर अप हो जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल अभी दो बिल्कुल दो ढाई घंटे हैं, मुझे लग रहा है कि इस समय कब से ज़्यादा वोट पड़े जाते हैं और शाम तक ये सत्तर परसेंट के ऊपर निकल जाएगा तो चौहत्तर पचहत्तर परसेंट जाने की मुझे उम्मीद है। लेकिन जहाँ जहाँ तक महाराष्ट्र का सवाल है तो मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में इतनी ज़्यादा वोटिंग नहीं होगी।
जी
महाराष्ट्र का जो ट्रेंड सेट है उसी हिसाब से महाराष्ट्र में वोटिंग होने वाली है।
ठीक है, मगर डॉक्टर अनामिका, क्या कुछ डर लग रहा है कि अगर वोटर निकला नहीं, कई बार इसके मायने में समझूँगा आपसे ए के मिश्रा जी कि अगर कम वोट पड़ता है तो उसके मायने किस तौर पर, हालाँकि कई बार वो अंदाजे गलत भी साबित होते हैं कि कम वोट पड़ने के बावजूद भी बदलाव, सत्ता का बदलाव हुआ है, कई बार ज्यादा वोट पड़ना माना जाता है कि सत्ता का बदलाव होने जा रहा है, या ऐसा इस किस्म का क्यास लगाया जा रहा है। अनामिका जी, कुछ डर लग रहा है कि यार वोट कम पड़ रहा है, अब जनता लगता है निकली नहीं, जनता लगता है बदलाव नहीं ला रही है।
देखिए, जिस तरीके से इन्होंने युवा वर्ग को, मौजूदा हरियाणा की यदि बात करें तो मौजूदा सरकार ने जिस तरीके से समाज के हर तबके को निराश किया है और कहीं ना कहीं ये अंदर से घबराए हुए हैं, डर तो इनको लग रहा है, क्योंकि अभी आपने देखा कि टिकट बंटवारे में यदि खट्टर सरकार की इतनी ही कामयाबी थी तो इन्होंने मौजूदा विधायकों के टिकट काट के, नहीं बिल्कुल हम आश्वस्त हैं और मैं आप बिल्कुल बदलाव आएगा, क्योंकि युवा देश का युवा बदलाव चाहता है।
ठीक है, आप आश्वस्त हैं, आप आश्वस्त हैं, आश्वस्त हैं, बदलाव की बयार आपको दिख रही है, बिना तैयारियों के बदलाव की बयार आपको दिख रही है।
देश की युवा महिलाएँ हरियाणा की, इन्होंने बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा दिया और आपने देखा होगा कि किस तरीके से हरियाणा ही नहीं देश के तमाम जगहों में महिलाओं के साथ किस तरीके से क्या स्थिति की है, चाहे वो कुलदीप सेंगर का मामला हो या उन्नाव रेप पीड़िता, या आप आए दिनों तक देखें अभी तो किस तरीके से उन्होंने देश में एक भय का माहौल जो पैदा कर दिया है। तो निश्चित रूप से और खासकर देश का युवा वर्ग जो है वो इस सरकार से कहीं ना कहीं निराश है, क्योंकि आप देखिए किस तरीके के इनके बयानबाजी है।
नहीं, मगर निराशा, निराशा अपनी एक जगह, इस फैक्ट को डॉक्टर अनामिका,
इन्होंने देश के युवा को पकौड़े तलने, देश का प्रधानमंत्री और गृह मंत्री पकौड़े योजना ये ला रहे हैं।
डॉक्टर अनामिका, मैं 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 जरा उस तथ्यों पे बात करना चाह रहा था कि ठीक है, निराशा अपनी जगह, बिजनेस किसी का खराब हुआ अपनी जगह, महँगाई किसी के लिए लगती है अपनी जगह, मंदी का दौर अपनी जगह, बावजूद इन सारी चीजों को चुनावी नजरिए से देखें तो क्या चुनावी नजरिए से आप लोग कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं? क्या बीस, साढ़े बीस प्रतिशत वोट जो पिछले चुनाव में आपका आया था वो इंक्रीज होगा या वो बरकरार रह पाएगा?
जी। इंक्रीज ही नहीं होगा, बल्कि हरियाणा में हम भारी मार्जिन के साथ, बहुमत के साथ जीतेंगे। और जिस तरीके से इन्होंने जनता को छलने का काम किया है, इस बार हरियाणा की जनता और महाराष्ट्र की जनता इनको मुंहतोड़ जवाब देगी। आप इनके एक भी चुनावी रैलियों में एक भी संबोधन देखिए, क्या इन्होंने विकास की बात की?
ठीक है
एक तरफ आप प्याज की बात कर रहे हैं, नासिक में जिस तरीके से किसान प्याज की कीमत गिर रही है, लेकिन देश में प्याज के लिए प्याज की कीमतें आसमान छू रही हैं।
ठीक है, ये ये सारे मुद्दे, ये सारे मुद्दे, ये सारे मुद्दे आपने उठाए टीवी डिबेट से लेकर के रैलियों में, मगर वो वर्क कितना जमीनी स्तर पर कर सके।
तो किस तरीके से इन्होंने गृह मंत्री और प्रधानमंत्री नहीं, जब्बार भाई मुझे अपनी बात कंप्लीट करने दीजिए। जिस तरीके से MAHARASHTRA में प्रधानमंत्री और गृह मंत्री, ये पीएमसी घोटाला जो हुआ है, क्यों नहीं है इस पे उनके जो खाता धारक है इन्होंने सांत्वना के दो बोल बोलने भी उचित ना समझे, ये इस मुद्दे पे क्यों नहीं बात करते?
ठीक है ठीक है, मैं आपकी तरफ़ आ रहा हूँ। ए के मिश्रा जी, ठीक है
क्योंकि इसलिए क्योंकि भाजपा के कई नामी और ग्रामी चेहरे इस घोटाले में संदिग्ध हैं, तो इसीलिए कहीं ना कहीं इनका पोल खुलने लगा है और ये अब जान चुके हैं। और आप जान लीजिए कि काठ की हांडी दोबारा नहीं चढ़ती, आप जनता को बेवकूफ नहीं बना सकती।
ठीक ठीक है ठीक है ठीक ठीक है ठीक है, मगर क्या मगर क्या जनता क्या जनता इस नजरिए से सोच रही है डॉक्टर अनामिका?
जिस हिसाब से जनता ने इनको सर माथे पे बिठाया था पूर्ण बहुमत की सरकार होते हुए, बिल्कुल जनता बिल्कुल इस नजरिए से सोच रही है।
क्या क्या जनता ने इन तमाम चीजों पर विश्वास किया? जैसा कि अभी ए के मिश्रा जी ने कहा, अनामिका जी, अनामिका जी, अनामिका जी, जैसा कि ए के मिश्रा जी ने कहा कि पिछले लोकसभा चुनाव में आप लोगों ने वादों की बौछार और बारिश कर दी थी, मगर शायद जनता ने उसे महसूस तो किया, लेकिन उन वादों, उन बरसात के जरिए उसके साथ चलने के लिए सोचा नहीं जनता ने।
जनता को विकास चाहिए, देश की जनता।
मगर ए के मिश्रा जी, ये जो अब तक का आंकड़ा आया है, इसके मुताबिक कुछ समझ में आ रहा है जनता का मिजाज?
जी बिल्कुल मुझे समझ में आ रहा है। <clears throat> देखिए, लोकतंत्र के हिसाब से देखा जाए, अगर पहले के नंबर को भी हम टच नहीं कर पाते हैं, परसेंटेज वोटिंग की अगर मैं बात करूँ उससे कम होता है, तो लोकतंत्र और डेमोक्रेसी के हिसाब से इसको मैं एक कमजोर चीज मानूँगा, उनका इंटरेस्ट कम हो रहा है।
जी
इसका सबसे क्रिटिकल अप्रोच मेरा ये रहेगा कि अगर ये कम होता है ना, तो ये भाजपा के लिए भी एक खतरनाक इंडिकेशन है। ये भाजपा के लिए खतरनाक इंडिकेशन ये है कि पहले आपके कारण, आपके कैंपेन के कारण परसेंटेज ऑफ वोटिंग गई पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, अब वो कम हो रहा है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं जनता भी उतना चुनाव में उत्साह नहीं ले रही है। लेकिन अल्टीमेटली मैं बोलूं, इसका फायदा किसको जाता है? इसका फायदा पक्ष को ही जाएगा, यानी भाजपा और शिवसेना को, यानी कि कैडर बेस्ड पार्टियों को जाएगा। अब इसको जरा बड़ा साधारण तरीके से समझिए। भाजपा का कोई अगर एक आदमी खटिया पे लेटा है गाँव में, सोच रहा है जाऊँ कि ना जाऊँ, तो उसके कैडर के लोग जा करके उठा करके अरे वोट देने चलो हमारे साथ, ये है वो है, साथ ले जाके वोट दिलवा देते हैं। तो कैडर बेस्ड पार्टियों का फायदा ऐसे में ये होता है कि उनका वोट तो पड़ जाता है, लेकिन ऐसी दूसरी पार्टियों का जो कि बहुत स्ट्रांग कैडर नहीं है, जो कि वोटरों को अप्रोच नहीं करती, उनको घर से निकाल के बूथ तक नहीं पहुंचाती, उनका नुकसान होता है। नुकसान इसलिए होता है क्योंकि जो वोटर असमंजस में है, सोच रहा है जाऊँ ना जाऊँ, अरे ये तो हारेंगे, ये तो जीतेंगे, तो हमारे देने से क्या फायदा होगा, वो बूथ तक नहीं पहुँच पाते हैं, तो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ वोट नहीं हो पाता है।
ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ वोट नहीं हो पाता। मगर समीर जी, आपने चुनावी कैंपेन से लेकर के चुनाव की घोषणा के बाद से अब तक सब सभी चीजों पर आपकी निगाह रही है।
इस चुनाव के अंदर MAHARASHTRA हो या फिर HARYANA हो, आप, क्या आपको लगता है कि वैसा उत्साह जनता ने दिखाया है या फिर माना जाए कोई, कोई, कोई एक खामोशी है और उस खामोशी के पीछे क्या होगा किसी को नहीं पता कुछ?
देखिए, जनता की खामोशी जो होती है हमेशा विपक्ष से तैयार होती है। आप देखेंगे पिछले पाँच साल से MAHARASHTRA में देवेंद्र फडणवीस की सरकार रही है और HARYANA में खट्टर सरकार की सरकार रही है। उसके बाद जितने भी उपचुनाव हुए हैं या जितने भी पंचायत के चुनाव हुए या जितने भी नगर निगम के चुनाव हुए, दोनों प्रदेशों की मैं बात कर रहा हूँ, MAHARASHTRA का भी HARYANA की, वहाँ BJP ने जीत हासिल की है।
जी जी जी
तो मुझे लग रहा है कि पाँच साल जिस तरीके से साफ सुथरा प्रशासन खट्टर ने HARYANA में दिया है और देवेंद्र फडणवीस ने MAHARASHTRA में दिया है, उसके बाद मुझे लग रहा है कि विपक्ष को इस बात का बहुत अच्छे से अनुमान है कि उनके पास करने के लिए कोई बहुत कुछ बचा नहीं है और कोई बेहतर मुद्दा भी लेके वो जनता के बीच में गए नहीं जिससे जनता को संगठित कर सके और जनता आक्रोशित होकर सरकार के खिलाफ मतदान कर सके। विपक्ष के साथ साथ जनता भी इस बात को मानती है कि MAHARASHTRA में देवेंद्र फडणवीस फिर से सरकार बनाने जा रहे हैं और HARYANA में खट्टर फिर से सरकार बनाने जा रहे हैं, इसलिए थोड़ी बहुत जनता के अंदर उदासीनता हो सकती है। लेकिन मुझे लग रहा है फिर भी वोटिंग परसेंटेज जो रहेगा वो एट लास्ट अपने मार्ग पे पहुंच जाएगा।
जी। और ऐसे में अनिरुद्ध सिंह जी, आपके लिए तो खुशी की बात है, जैसा कि समीर जी बता रहे हैं कि अगर यही चीज रहती है तो फिर आपको बैठे बिठाए सारी चीजें फिर से मिलने जा रही हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को बैठे बैठे कभी हमारे जो कार्यकर्ता हम लोग हैं बैठे बैठे काम नहीं करते CONGRESS के तरीके से। हम सोते रहे कि हम वोट के टाइम गए, हम चुनाव जिस दिन खत्म होता दूसरे चुनाव की तैयारी में लग जाते हैं। अगर हमारे यहाँ लोकसभा का चुनाव खत्म हुआ, ए के मिश्रा जी हैं, समीर जी हैं, दोनों लोगों से पूछ लीजिए, दोनों वरिष्ठ पत्रकार हैं, हम लोग मेंबरशिप ड्राइव में कूद पड़े, उसमें प्रधानमंत्री से लेके बूथ तक का हमारा कार्यकर्ता कूद पड़ता है। हम लोग बैठे बिठाए हमें चुनाव हम लोग नहीं जीतते हैं, हम जनता के लिए काम करते हैं, अपनी चीजों को जनता तक डिलीवर करते हैं और जनता की बातों को सरकार तक बहुत सही ढंग से लेकर जी देखिए, हाँ, ये एक बात ये कही,
नहीं, मैंने बैठे बिठाए का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि CONGRESS से विपक्षी पार्टियां कह रही हैं कि आप लोग साल भर हमेशा 24/7 चुनावी मोड में ही रहते हैं, चुनाव जीतने की तैयारियां ही करते हैं, मगर जनता के हितों की रक्षा राज्यों के हिसाब से या उस इलाके के हिसाब से क्या मुद्दे हैं उस पर काम नहीं करते हैं।
रहना भी चाहिए, हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, क्यों नहीं रहना चाहिए?
राष्ट्रवाद या फिर Article370 ऐसे मुद्दों के अंदर, ऐसे मुद्दों के जरिए जनता के इमोशन को आप लोग कैश करते हैं।
नहीं नहीं नहीं, जब्बार जी, इस चीज पर मैं कंट्राडिक्ट रखता हूं आपसे। नहीं नहीं नहीं, इमोशन नहीं, अगर राष्ट्रवाद है तभी तो विकास होगा। अगर हम राष्ट्र के बारे में सोच नहीं सकते तब तो हम घोटाले, करप्शन, भ्रष्टाचार, ट्रांसपेरेंस पॉलिसी खत्म कर देंगे, हम यही सब काम करेंगे। तो राष्ट्रवाद तो विकासवाद से जुड़ा जुड़ा है। अगर हम, अगर मैं नेशनलिस्ट नहीं होगा, अगर मैं मेरा पेट्रियटिज्म नहीं होगा, तो हम डेवलपमेंट कंट्री की सोच कैसे सोचते?
ये, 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 ये एक बड़ा, ये एक बड़ा पेचीदा सा और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा, जी
आप अमेरिका के अंदर सोच सकते हैं क्या कि आप रूस के अंदर सोच सकते हैं क्या कि राष्ट्रवादी नहीं होंगे और हम क्या, राष्ट्रवादी क्या मतलब हुआ?
जी जी, ये, ये, ये बड़ा चर्चा का मुद्दा हमेशा से रहा है।
हम अपने तिरंगे का सम्मान करें, अपने देश का सम्मान करें, यह मुद्दा होता है।
जी, ए के मिश्रा जी, राष्ट्रवाद के जरिए जाहिर तौर पर, जी
लेकिन बार बार हमें ये नहीं, एक जब्बार जी, एक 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 सेकंड मुझे कंप्लीट करने का समय दे दीजिए।
बस प्लीज अगर आप अलाउ करते हो।
जी।
देखिए, राष्ट्रवाद विकासवाद से जुड़ा है, राष्ट्रवाद कोई स्पेशल कोई ऐसा नहीं है भाई। राष्ट्रहित की बातों को करना, अगर अनामिका जी बोल रही कि पाकिस्तानी, पाकिस्तान को क्या हम पानी दे दें क्या, राष्ट्र अगर राष्ट्रहित की बातें करना है तो उसमें हमें नहीं लगता कोई हम बातों को गलत कर रहे हैं। अगर 370 35 ये कोई अगर चीजों को हम लिटरेट कर रहे हैं, लोगों के बीच में हम जागरूक कर रहे हैं, लोगों को हम देशभक्त के लिए हम जागरूक कर रहे हैं, नेशनलिज्म के मुद्दों को उठाएं, उसमें कोई बुराई नहीं है। वो तो और अच्छा ही है कि हम कच्छ से लेकर कोहिमा तक, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक लोगों को ज्यादा से ज्यादा लिटरेट करें, ज्यादा से ज्यादा हमारे लोग जितने जितने ज्यादा पेट्रियटिज्म हो गए उतने ज्यादा अच्छा रहेगा, उसमें क्या बुराई है।
ठीक है, मैं जो एक मिश्रा जी समझना चाह रहा था कि राष्ट्रवाद ही विकास का पैमाना है या राष्ट्रवाद के प्रति, राष्ट्र के प्रति लोगों की मोहब्बत है तभी विकास होगा, क्या इस चीज को इस तरीके से समझा जाए?
देखिए, मैं आपको बताऊँ, राष्ट्रवाद विकास का, राष्ट्रवाद का जो पैमाना है ना, वो जरूरी क्यों है? सही डायरेक्शन में सही तरीके से विकास अगर करना हो तो उसके लिए राष्ट्रवाद एक बहुत आइडियोलॉजिकल पैरामीटर की तरह टॉर्च बियरर, रास्ता दिखाने वाला <clears throat> काम करता है। राष्ट्रवाद को आप भारत किसी भी देश से तो छोड़ दीजिए, कम से कम भारत जैसे देश से निकाल नहीं सकते हैं। उसके पीछे कारण है, राष्ट्रवाद का कॉन्सेप्ट उतना ही पुराना है जितना इस देश की सभ्यता और संस्कृति है।
जी।
वेदों से लेके तब तक आप देखिए, राष्ट्र शब्द की उत्पत्ति देखिए तो हजारों पीढ़ियाँ हमारा राष्ट्र राष्ट्र राष्ट्रवाद का सीखते सीखते गुजर गई। तो राष्ट्रवाद के अगेंस्ट जाके न यहाँ पे
नहीं, मेरा मैं, मेरा सवाल ये इसलिए था क्योंकि 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले या फिर गुजरात मॉडल को लेकर के प्रधानमंत्री मौजूदा वक्त के NARENDERMODI आए, उस वक्त नेशनलिज्म या उस वक्त राष्ट्रवाद या उस वक्त पाकिस्तान का वो मुद्दा, वो उन्होंने गुजरात में जो काम किया, अपना जो मॉडल उनका था, उस मॉडल को उन्होंने पेश किया था और उसी के जरिए उन्होंने लोगों तक अपनी पहुँच बनाई थी। मगर उसके बाद में 2019 हो या विधानसभा के चुनाव हो, उस राज्यों के चुनाव में राष्ट्र के मुद्दे ज्यादा हावी रहे, इसको आम जनता कैसे समझे?
देखिए, राष्ट्र कौन सा मुद्दा कब कहां हावी रहता है आप देखिए, पक्ष और विपक्ष दोनों की बात करिए। पक्ष को लगता है कि इस वक्त हमारे पास यही एक मुद्दा है या सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है। स्पेशली पक्ष BJP वगैरह की बात करें तो इनकी सोशल मीडिया वगैरह और रिसर्च की टीम बड़ी स्ट्रांग है। एक एक गाँव से, एक एक बूथ से इनके पास रिपोर्ट आती है कि कौन सा मुद्दा चलेगा, कौन सा मुद्दा नहीं चलेगा। तो डेफिनेटली दोनों पक्ष और विपक्ष ने जो भी मुद्दे बनाए हैं, जो भी रणनीति बनाई है, वो बहुत केयरफुली सोच के बनाया है। और जिसके पास जो है उनको लगता है कि ये मुद्दा हमारे लिए ज्यादा उपयोगी है, वही मुद्दा वो उछालते हैं, वही मुद्दा वो प्रोजेक्ट करते हैं। मैं बोलता हूं, गुजरात मॉडल की जब बात हुई थी या आप BJP की बात करिए, कभी अगर कोई ऐसा मुद्दा रहा हो जिसमें दूसरे मुद्दे हावी रहे हो और राष्ट्रवाद का मुद्दा पीछे रहा हो, इसका मतलब यह नहीं है कि राष्ट्रवाद को इग्नोर कर दिया गया।
तो वहाँ पे अगर वो वहाँ पे जीते हैं तो इसका मतलब है उनको लगा कि उस वक्त वो मुद्दा बहुत अच्छा है। हो सकता है कल जो है राम का मुद्दा इनके लिए बहुत अच्छा हो जाए। CONGRESS को लगता है कि जनता बड़ी परेशान है, उसको फ्री में हमें देना चाहिए ताकि उनकी परेशानी दूर हो। CONGRESS को लगा कि बहत्तर हजार रुपए हमें देने चाहिए किसानों को, न्याय योजना उन्होंने चलाई, उन्होंने भी बहुत सर्वे किया था, लेकिन वो चीजें गलत साबित हो गई क्योंकि पॉलिटिकल डाइवर्सिटी को भांपना बहुत मुश्किल है भारत में।
जी, यानी कि जनता का मूड भी, समीर जी, जनता का मूड भी, जनता का मूड भी दरअसल अब मौजूदा वक्त में जिन चीजों को लेकर के सत्ता पक्ष चल रहा है उसी से मैच कर रहा है।
लेकिन मैं इसमें जोड़ना चाहता हूँ कि देखिए राष्ट्रवाद,
जनता आप जाहिर तौर पे सोचती है कि अगर विकास कम भी हो मगर ये जो दूसरी चीजें हैं जिसकी वजह से देश परेशान है, जनता परेशान है, लोग परेशान है, जिसमें आतंकवाद, नक्सलवाद या ऐसी तमाम वो सारी चीजें, उस मूड से जनता का मूड मैच कर गया और BJP ने इसको पकड़ लिया।
देखिए मैं आपको बता दूँ कि BJP से राष्ट्रवाद कभी अलग नहीं रहा है। आपको मैं बता दूँ 1952 में जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जनसंघ की स्थापना की थी, मैं आपको बता रहा हूँ ना, बिल्कुल,
जी नहीं, मैं अलग होने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि चीजों को पूरा जिस तरीके से परोसने का अंदाज, अलग-अलग चुनाव को आप देख लीजिए, कभी BJP ने राष्ट्रवाद का मुद्दा तेजी से उठाया, कभी बिल्कुल नहीं उठाया।
बिल्कुल, तो वो मैं वही आपको बता रहा हूँ कि अभी अभी नहीं भरोसा है। वही मैं आपको बता रहा हूँ कि 1952 में जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जनसंघ की स्थापना की थी, तब मुझसे पूछा गया था कि आपने जनसंघ क्यों बनाया है, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने कहा था कि मैं नेहरू सरकार में मंत्री रहा हूँ, CONGRESS में रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि CONGRESS में रह के मैं राष्ट्रवाद की बात नहीं कर सकता, इसीलिए मैं CONGRESS से अलग होकर एक दल बना रहा हूँ जो राष्ट्रवाद की बात करे, जो देश की बात पहले करे।
जी,
तो मुझे लग रहा है कि राष्ट्रवाद तो जनसंघ के समय से रहा। जब 1980 में भारतीय जनता पार्टी का जन्म हुआ, उस पहले भाषण में भी अटल बिहारी वाजपेयी ने बॉम्बे में अधिवेशन में ये कहा था कि हमारा दल राष्ट्रवादी दल है और नेशनलिस्ट एटीट्यूड का हमारा दल है और हम गांधीवादी समाजवाद का फॉलो करेंगे। तो मुझे लग रहा है भाजपा ने कभी भी राष्ट्रवाद को नहीं छुपाया,
मगर एक वक्त यह भी आया कि गांधीवादी समाजवाद को के ट्रैक को उन्होंने चेंज करना पड़ा BJP को।
नहीं चेंज नहीं किया। गांधीवाद समाजवाद के साथ उन्होंने एकात्म मानववाद को लिया, दीनदयाल उपाध्याय के ट्रेन नहीं किया।
जी।
गांधीवाद समाजवाद रहा, लेकिन एकात्म मानववाद को उन्होंने ज्यादा अंगीकार किया है, ये आप कह सकते हैं। गांधीवाद समाजवाद आज भी भारतीय जनता पार्टी के अंदर मौजूद है। तो मुझे लग रहा है कि राष्ट्रवाद भाजपा के हमेशा ब्लड में रहा है और वो कुछ गलत बात भी नहीं है।
जी
और जिस हिसाब से पड़ोस के देश से लगातार आतंकवादी गतिविधियां हमारे देश में होती रही है, तो मुझे लग रहा है कि एक बहुत प्रखर राष्ट्रवादी सरकार की देश को जरूरत थी और जो मोदी सरकार ने पूरी की है।
ठीक है डॉक्टर साई अनामिका जी, तो फिर दिक्कत क्या है? अगर देश की जनता का मिजाज यही है और देश की जनता भी जाहिर तौर पर राष्ट्रवाद सबके लिए, राष्ट्र प्रेम सबके लिए जरूरी भी है, होना भी चाहिए और इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया भी जाना चाहिए, आपको दिक्कत क्या है? अगर BJP ने ऐसे प्रहार किए हैं, चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक हो, चाहे वो बालाकोट स्ट्राइक हो, चाहे वो Article370 हो या फिर आप, आप एनआरसी का मुद्दा हो, दूसरे ऐसी तमाम चीजें रहे, उसको अगर अचीवमेंट के तौर पर जनता के बीच में ले जाती है, गरचे वो चुनावी मैदान ही क्यों ना हो, तो इसमें आपको तकलीफ क्यों होती है?
देखिए, जहाँ तक राष्ट्रवाद की बात है, मैं ये कहना चाहूँगी कि हिंदुस्तान का एक एक व्यक्ति जो है वो देशभक्त है। क्या यहाँ पे जितने तमाम लोग बैठे हुए हैं, क्या आप राष्ट्रवादी नहीं है? जब्बार भाई, क्या आपको अपने देश से प्यार नहीं है? क्या इनको नहीं है?
बिल्कुल प्यार है, सबको प्यार है। मैंने मैं ये कह रहा हूं कि अगर अगर आपके सरकार अपने अचीवमेंट, क्या आपने नरेगा मनरेगा को आपने नहीं भुनाया?
हमारे यहाँ पे सहयोगी बैठे हुए हैं, तो ये जिन्होंने यहाँ पे सवाल ये नहीं है यहाँ राष्ट्र बड़ा या मोदी जी बड़ा, क्योंकि मोदी जी ने यहाँ पे
क्या आपने फूड सिक्योरिटी बिल को नहीं भुनाया? क्या आपने किसानों के लिए कर्ज माफी या दूसरी तमाम चीज जो किया आपने, क्या आपने उसको नहीं भुनाया? अगर BJP उसे भुनाती है चुनावी मैदान में तो दिक्कत क्या है, गलत क्या है?
देखिए, ये कैसा राष्ट्र है जो इस वक्त मंदी से जूझ रहा है? ये कैसे हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं जहां पे बेरोजगारी से लोग युवा आत्महत्या कर रहे हैं, तो ये कैसे राष्ट्र की कल्पना कर रहे हैं? क्या यहाँ पे राष्ट्रवाद की बात है? यहाँ राष्ट्रवाद की बात नहीं है, यहाँ राष्ट्र से बड़ा मोदी जी जो तथाकथित प्रधानमंत्री हमारे, मैं बहुत ही आदर सम्मान के साथ कहती
तथाकथित प्रधानमंत्री।
मोदी जी प्रधानमंत्री हैं जी, नहीं तो फिर
हूँ कि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन वो प्रधानमंत्री कम प्रचार मंत्री ज्यादा हैं। जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को आप आप हाँ, मैं अपने शब्द इस वक्त वापस लेती हूँ, तथाकथित नहीं, माननीय प्रधानमंत्री, वो देश के प्रधानमंत्री है, लेकिन प्रधानमंत्री कम, एक सैद्धांतिक पद पे रहने के बावजूद उन्होंने जिस तरीके से अपने आप को प्रोजेक्ट किया है, क्योंकि ये जो सरकार है ये सूट बूट की सरकार है, ये पूंजीपतियों की सरकार है।
आप उसकी व्याख्या कर, कर सकते हैं, मगर तथाकथित प्रधानमंत्री तो नहीं कह सकते ना जी।
मैं आपको एक बार फिर कहूंगी, नहीं, आप पीएम पीएमसी बैंक के डायरेक्टर
मुझे लगता है डॉक्टर अनामिका जी, इन चीजों से अब आपकी पार्टी को आगे बढ़ना चाहिए।
मैं अनामिका जी,
आपकी बात,
रजनीत सिंह पे आप
मैं अनामिका जी
आपको, आपकी पार्टी को इन
बताइए कि क्यों नहीं
को जवाब देना चाहता हूँ।
चीजों से आगे बढ़ना चाहिए।
एफआईआर किया?
जब्बार
आप बात कर रहे हैं
देखिए छह
भाई, मैं जवाब देना चाहता हूँ
श्यामा प्रसाद मुखर्जी
साल हो चुके हैं
अनामिका जी को।
की, अभी इन्होंने श्यामा प्रसाद मुखर्जी की बात की, भाई साहब
मोदी राज को, छह साल होने वाले हैं, साढ़े पांच साल होने वाले हैं।
जब्बार भाई, मैं जवाब देना चाहता हूँ
बलराज मधोक की आप
नहीं
अनामिका जी को।
किताब पढ़िए, बलराज मधोक जी की किताब उठा के लीजिए, आपको श्यामा प्रसाद मुखर्जी की ही भी पता। ये जो इन्होंने जो बात की है ना, अभी इन्होंने 370, आप 370 धारा से कहीं किसी को कोई आपत्ति नहीं, यदि इन्होंने कश्मीर, सबको पता है कि कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने वहां पे लोगों को, कश्मीर की जनता को नजरबंद करके रखा, जिस तरीके से आपने आज तक के इतिहास में देखा है कि कश्मीर की हालतें जो बयां है वो ट्विटर के द्वारा, हमारे डोभाल साहब वो ट्विटर के द्वारा एक प्रायोजित कार्यक्रम जिस तरीके से वो है, क्या कश्मीर में जिस तरीके से मीडिया कर्मियों पे एयरपोर्ट पे अभिव्यक्ति की आजादी को जिस तरीके से कुचलने का ये काम सरकार कर रही है, उसकी हम लोग
तो फिर आप लोग बोलिए ना कि 370 हटा करके बहुत अच्छा काम किया, इसमें तो आपकी पार्टी भी साथ खड़ी है ना भाई। मैं मैं आज की चर्चा में कश्मीर, कश्मीर पर मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं, मगर क्या कश्मीर में पहली बार इंटरनेट बंद किए गए, कश्मीर में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा,
नहीं, ओवरऑल ये कश्मीर हो या आप आतंकवाद पे आप बात करें, आप
अनामिका जी,
कश्मीर में पहली बार टेलीफोन बंद रहे, कश्मीर
राष्ट्रवाद पे, क्या इस देश
अनामिका जी, मैं आपको
में पहली बार नेताओं
में, क्या इस
जवाब देना चाहता हूँ इस बात का।
को नजरबंद किया गया।
देश में देशभक्ति का
ठीक है, ठीक है, ठीक,
मैं जवाब देना चाहता हूँ अनामिका जी
ठेका सिर्फ भारतीय
ठीक,
को।
जनता पार्टी ने ले रखा है?
ठीक है, ठीक है।
क्या आरएसएस के लोगों ने रख रखा है?
मैं मैं समीर जी आपकी तरफ आ रहा हूं, अनिरुद्ध जी रिस्पॉन्ड कीजिएगा अनामिका जी की बातों को।
क्या ये बताइए कि देशभक्ति का क्या उन्होंने ही ठेका ले रखा है?
जी ठीक है, ठीक, ठीक है।
ये राष्ट्रवाद का तिरंगा उनकी ही बपौती हो गई है।
तो आपको रोका किसने? अगर BJP अपने आप को ठेकेदार बता रही है तो आप भी उनसे बड़ा ठेकेदार बनके क्यों नहीं दिखा पाते?
नहीं, वो बता नहीं रही है, वो जनता की भावनाओं के साथ उन्होंने जिस तरीके से पूरे देश में सांप्रदायिकता को ये तबाह करने का, जिस तरीके से वो देश को बांटने का काम कर रही है, तो जनता कहीं ना कहीं समझ गई है।
ठीक है,
अभी आप बीते दिनों देखिए, उन्हीं के एक नेता कमलेश तिवारी हत्याकांड में आप कमलेश तिवारी का ट्विटर देखिए, जिस तरीके से उन्होंने ट्वीट किया है, तो कहीं ना कहीं ये जो केंद्र की सरकार को कटघरे में लाकर खड़ा करती है।
ठीक है, मैं मैं मैं
तो इसीलिए इनका बहुत हो गया ये जो ढोल, ये राष्ट्रवाद और ये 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 इससे जनता अब झांसे में नहीं आने वाली है।
ठीक है, ठीक है, अनामिका जी मैं आपकी तरफ़ आ रहा हूँ। अनिरुद्ध जी जी। जी।
जनता को अब विकास चाहिए,
ठीक है अनिरुद्ध जी रिस्पॉन्ड कीजिएगा फिर मैं समीर
देखिए,
जनता को रोटी चाहिए, जनता को रोजगार चाहिए, महिलाओं को सुरक्षा चाहिए।
जी आपकी तरफ़ आ रहा
देखिए अनामिका जी एक भद्र महिला हैं, पढ़ी लिखी महिला हैं, इनको पता होना चाहिए। मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, मुझे लगा था कि महाराष्ट्र और हरियाणा पे बोलेंगे, लेकिन ये नहीं बोली। अगर देखा जाए बंटवारा, देश का बंटवारा किसने किया? नेहरू जी ने किया। भारत और पाकिस्तान का धर्म के आधार पर अगर बंटवारा हुआ तो उन्होंने किया। उसके बाद में देश को इन, इंडिया, नहीं नहीं, Indira for India, India for Indira किसने कहा?
हूँ। ये बड़ा विवादास्पद सा रहा है चर्चा का विषय रहा है। हम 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 जी ji.
India is India, Indira, Indira is India, ये इनको पता किसने कहा?
ठीक मेरा कंसर्न आज वो नहीं है कि नेहरू की गलतियाँ क्या रही या फिर CONGRESS ने क्या किया नहीं किया।
उन्नीस, नहीं नहीं, इन्होंने शुरू से नहीं, जब्बार जी इन्होंने शुरू से, मैं तीन चार चीजें ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, ये कह रही संवैधानिक हत्या हुई, संवैधानिक संस्थाओं को बर्बाद किया गया।
जी चुनावी मुद्दे में चुनावी मुद्दों में क्या मुद्दे हावी रहे दरअसल मैं उस बात को समझना चाह रहा था क्योंकि देश की जनता इस वक्त देख जी जी जी
नहीं, चर्चा तो उसी नहीं, चर्चा तो आपने स्टार्ट बहुत अच्छे किया था, चर्चा तो आपने बहुत अच्छा किया था कि स्टार्ट किया था महाराष्ट्र और हरियाणा को लेके, लेकिन अनामिका जी ने पूरे देश की बातें और पूरी चर्चा करने लगी, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके चर्चा करने लगी।
जी
इनको ये पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी किसने लगाया, संवैधानिक संस्थाओं की हत्या किसने की, इनको शायद ये नहीं पता है। India is Indira, Indira is India किसने कहा, इनको ये नहीं पता है। उन्नीस सौ चौरासी का नरसंहार किसने किया, इनको शायद ये नहीं पता है। इनको शायद ये नहीं पता कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश बटा कैसे बटा, इनको शायद ये किसने बांटा ये नहीं। अक्साई चीन किसने दिया, इनको ये नहीं पता। कश्मीर समस्या किसने पैदा की, इनको शायद ये नहीं पता है। आज ये चर्चा बैठ के कर रही है, चाहे कश्मीर समस्या हो चाहे नक्सलाइट से किसकी देन है, आप ही की देन थी, उसको पूरा देश भुगत रहा था। कम से कम एक अच्छा प्रधानमंत्री देश को मिला जिसने ये समझा और उस को सही दिशा में लेके गए।
ठीक है ठीक है। और इसको समीर जी क्या इसको इस तरीके से नहीं समझ सकते हैं कि ज़ाहिर तौर पर राष्ट्र क्या है? अलग अलग राज्यों से मिलकर के ही राष्ट्र बना है। तो राष्ट्रीय मुद्दे ज़ाहिर तौर पर वो भी राज्यों के लोगों से जुड़े हुए हैं। और ऐसे में अगर BJP उनको इस दोनों राज्यों के चुनाव में भुना रही है, आपके निगाह में कुछ गलत है क्या?
मुझे लगता है इसमें कुछ भी गलत नहीं है। जब चुनाव आता है तो राष्ट्रीय मुद्दे और प्रादेशिक मुद्दे और स्थानीय मुद्दे भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं कि 2014 के चुनाव के बाद जब से केंद्र में मोदी की सरकार बनी हुई है, वो पाँच साल लगातार साफ सुथरा प्रशासन देने के बाद उसी समय HARYANA और महाराष्ट्र में चुनाव हुए थे, वहाँ दोनों जगह सरकारें बनी। तो मुझे लग रहा है अगर विपक्ष को लगता है कि जनता के मुद्दों को ध्यान से अगर सरकार ने नहीं किया तो ये विपक्ष की पहले ज़िम्मेदारी थी कि अपने विधानसभा के अंदर, चाहे वो हरियाणा का हो चाहे महाराष्ट्र की विधानसभा हो और जमीन हो, जमीन से लेकर जनता के मुद्दे उठाते हैं, आंदोलन करते हैं और सरकार को घेरने का काम करते हैं।
मगर इनको या विपक्षी पार्टियों को दिक्कत यह है कि वो जनता के वो मुद्दे जो क्षेत्रीय मुद्दे हैं, उन मुद्दों को BJP टच नहीं करती है या जनता का जहन भी उस तरफ़ ना जाए, उनको मोड़ देती है।
मुझे लग रहा है कि नहीं, समस्या क्या है विपक्ष की, मैं आपको बता दूं, समस्या विपक्ष की है कि विपक्ष पूरे समय सत्ता में रहने का आदी रहा है और एक्चुअली वो जनता के बीच काम करना जानता नहीं है। आप महाराष्ट्र में अगर देखेंगे तो जिस तरीके से राष्ट्रवादी CONGRESS पार्टी और CONGRESS के नेताओं में लगातार भ्रष्टाचार के आरोप रहे, पाँच साल लगातार वो लोग जनता से जुड़ कटे रहे, वही हरियाणा में रहा। हरियाणा में ही खुद CONGRESS खेमे में बटी रही, एक हुड्डा की CONGRESS है तो एक तंवर पार्टी छोड़ के चले गए जो आपके प्रदेश अध्यक्ष जो बड़े नेता थे। उसके बाद शैलजा का एक CONGRESS अलग बन गई, रणदीप सुरजेवाला अलग CONGRESS बन गई। टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में आप देख लो जिस तरह टिकट बांटे गए। तो मुझे लग रहा है कि CONGRESS के अंदर इसको बहुत मंथन करने की जरूरत है कि केंद्रीय नेतृत्व पर भी एक बड़ा नेता हो जो पूरे देश में CONGRESS को साथ में ले चल सके और प्रदेश के लेवल पर भी CONGRESS के नए नेता डेवलप किए जाए।
जी। ठीक है।
जो जनता की समस्याओं को ध्यान से दे सके और पार्टी को एकजुट कर सके।
ठीक है। एक मिश्रा जी, मैं एक, एक जो विपक्ष बार बार सवाल उठाता है और उसी नजरिए से मैं सवाल ये समझना इसको चाहता हूं कि क्या मनोहर लाल की सरकार के पास में उनके अचीवमेंट की लिस्ट कम थी कि दूसरे मुद्दों को लाना पड़ा सपोर्टिव एडिशनल मुद्दे के तौर पर जिससे लोगों को साथ जोड़ा जा सके, या वाकई सब कुछ उन्होंने काम किया था मगर इन मुद्दों को भी, चाहे वो Article370 हो या दूसरे इस, इससे जुड़े हुए मुद्दे हो, उसको भी ला करके बड़े पैकेज के तौर पर अपने साथ लोगों को जोड़ना चाहा?
देखिए, BJP की अपनी एक कार्यशैली है, मैं आपको बताता हूँ। मनोहर लाल खट्टर जी ने डेफिनेटली, देखिए सरकार कोई भी हो कुछ न कुछ अच्छे काम तो सारी सरकारें करती है। मनोहर लाल खट्टर जी ने भी बहुत सारी अच्छी सरकारें <clears throat> उन, उनके सरकार ने भी बहुत सारे अच्छे काम किए होंगे हरियाणा में। सवाल यह है कि एक हायरार्की है BJP में, एक मैनेजमेंट है। टॉप टू बॉटम लेके ये चीज़ डिसाइड हुआ होगा, जहां तक मुझे समझ में आता है कि ये जो मुद्दे हैं 370 वगैरह, ये सारी चीज़ें जो राष्ट्रवाद का कर रहे हैं आप, जो हम लोग बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, उनको लगा होगा कि ये सबसे सेफ है और इस मुद्दे का विपक्ष के पास कोई जवाब नहीं है, विपक्ष इसमें घिर सकता है।
जी
BJP बड़ी कॉशियस होकर के चलती है, मैं आपको बताऊं, वो ऐसा मुद्दा भी बिल्कुल नहीं उठाएंगे जिसमें जरा सा भी उनको डेंट लग सकता हो। बड़ा कॉशन के साथ वो इन सब चीज़ों को डिसाइड करती हैं। अगर वो केवल राष्ट्रवाद के ही मुद्दे को, और विपक्ष इस पे बोल रहा है कि भाई आप हरियाणा के लोकल टॉपिक्स पे बात क्यों नहीं करते हो, और अगर BJP नहीं बोल रही है तो उनको लग रहा है कि इस मुद्दे में हमें एक्स्ट्रा माइलेज मिल रहा है और हम इसमें जीत जाएंगे। इसीलिए मैंने आपको एक चीज बोला था, अगर BJP का परसेंटेज वोट कम हुआ जो पिछली बार मिला, यानी उनका बेस कम हुआ या बड़े आश्चर्यजनक तरीके से परिणाम बदल गए, तो ये BJP के लिए भी एक इंडिकेशन होगा कि आपके लिए भी अब मुद्दे बदलने का टाइम आ गया है, हर बार वही चीजें नहीं चलेंगी।
जी। और ऐसे में अनिरुद्ध जी, अब क्या कोई स्ट्रैटेजी के तहत ये दोनों चीजों को क्लब किया गया कि या जो क्षेत्रीय मुद्दे हैं उनको ज्यादा उठाया ना जाए, उनको टच ना किया जाए?
जी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए,
क्योंकि इसी मुद्दे को लेकर के, इसी पॉइंट को लेकर के आपको सभी पार्टियां घेरने की कोशिश करती हैं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं जब्बर जी, ऐसा नहीं होता है। देखिए, क्या हम लोग भी प्रचार में गए थे, मैं खुद गया हुआ हूँ, MAHARASHTRA गया, हरियाणा गया। अपने होता क्या है, जब प्रधानमंत्री जी राष्ट्रीय नेता, क्योंकि दोनों लोग ये वरिष्ठ वरिष्ठ लोग हैं, इनको मेरे से ज़्यादा अनुभव होगा, इनको लोगों को पता होगा, समीर जी और मिश्रा जी दोनों लोगों को पता होगा। जब राष्ट्रीय नेता कहीं पे जाते हैं तो राष्ट्रीय बातें, प्रदेश के जो एक अमूमन मूल बातें ऊपर की होती है उसकी चर्चा वो करते हैं, क्योंकि लाखों लोगों की RALLY होती है वहां पर वो चर्चा करते हैं। लेकिन जब एक विधायक वोट मांगने जाता है अपने उसमें, तो ये जरूर बात करता साहब,
मगर इंपैक्ट तो
नहीं नहीं,
मैं वो बात कर रहे हैं, नहीं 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 नहीं
PMMODI की RALLY का ही पड़ता है, इंपैक्ट अमित शाह की RALLY का पड़ता है।
इसमें देखिए,
नहीं, उसमें एक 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 प्रॉपर वे होता है।
जी।
अगर जैसे मैं ही गया, मैं राष्ट्रीय टीम से हूं, मैं गया कहीं पे, मुझे विधानसभा के अंदर करना, तो हमारे पास कितने लोग होते हैं, हजार पाँच सौ लोगों के बीच में हमें बोलना होता है। तो वहां पे हम बिल्कुल कनेक्टेड, जो लोकल कनेक्टेड कनेक्टेड मुद्दे होते हैं उसको उठाया जाता है। अच्छा साहब, इधर से सड़कें जाएंगी, इधर से नालियां जाएंगी, इधर से ये जाएंगे। लेकिन जब प्रधानमंत्री आके भाषण देते हैं, जब राष्ट्रीय अध्यक्ष कहीं पर भाषण देते हैं, तो वहां का उनका भाषण का लेबर, उनको वहां की प्रदेश की जो स्थिति, मूल स्थिति होती है, और राष्ट्रीय स्तर क्यों नहीं, अगर राष्ट्र अगर राष्ट्रीय मुद्दा क्यों नहीं उठाया जाएगा? राष्ट्र के अंदर हमने अचीवमेंट किया तो हमें बताना चाहिए जनता के बीच में कि देखिए आपने हमको चुना और जो चुना और आपने से हम जो वादा करके आए थे हमने वादा पूरा करके दिखाया।
ये क्यों नहीं बताना चाहिए?
ठीक है जी,
बिल्कुल
नहीं देखिए
ए के मिश्रा जी, जी।
बताना चाहिए।
दे, देखिए मैं थोड़ा सा आपको इसका अन्वेषण करता हूँ कुछ पास्ट के एक्सपीरियंस और एग्जाम्पल से। बीजे देखिए चुनाव जीतना चाहे BJP हो या CONGRESS हो उनका पहला लक्ष्य होता है चुनाव जीतना और ये अच्छी चीज है। सारी पार्टियाँ पॉलिटिक्स कर रही हैं तो जीतने के लिए कर रही हैं ना कि हारने के लिए। स्ट्रेटेजिक एज BJP में क्या है क्यों ये दूसरे पार्टियों से बेहतर हो जाती है? जब प्रधानमंत्री जी पिछले चुनाव में यूपी चुनाव में गोरखपुर जाते हैं तो राष्ट्र और प्रदेश तो छोड़ दीजिए लोकल मुद्दा गोरखपुर का वो कैसे उठाते हैं? सब राउर लोगन के हमार प्रणाम, ये उनकी लैंग्वेज रहती है, आप लोगों को याद आना। फिर वो बोलते हैं कि हम ये शुगर मिल यहाँ पे चलाएँगे, पूर्वांचल जो है शक्कर का कटोरा होता था, हम ये सड़क बनाने के लिए, केवल लोकल मुद्दे होते थे। मैंने जो बोला आप उसको मानिए, आप चाहे पक्ष के हो विपक्ष के हो या इवन जब्बार जी आपके हो, चुनाव जीतना पहला लक्ष्य होता है, अच्छे तरीके से चुनाव जीतना, ये नहीं कि आप किसी गलत तरीके से। उनको लगता है भाई BJP को लगा कि हमें केवल गोरखपुर का मुद्दा उठाना चाहिए, तो गोरखपुर की लोकल लैंग्वेज में वहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री जी ने अपने भाषण का अभिभाषण की शुरुआत और जो है उन्होंने जो अभिवादन किया जनता का, वहाँ की खांटी खांटी लोकल लैंग्वेज में किया। हाँ, केवल गोरखपुर शहर और उस बेल्ट का, तब वहाँ पे क्यों नहीं जो है आपने नेशनल मुद्दे उठाए। मेरे कहने का मतलब उद्देश्य यहाँ पे ये है, और ये अच्छी चीज है किसी पार्टी की।
यानी कि इंपैक्ट पार्टी के आला कमान या बड़े नेताओं के ही बातों का होता है, जो प्रत्याशी उनकी बातों का बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं होता है क्या?
जब्बर जी इसमें दो बात जोड़ना चाहता हूँ कि BJP जो BJP को दूसरे पार्टी से अलग करती है, आप देख सकते हैं कि BJP
मैं आपको बताता हूँ, विस ये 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 उनकी यूएसपी है जो मैं बता रहा हूँ, ये कोई बुरी चीज नहीं है।
BJP देखिए
मेरी बात में इसलिए दम है क्योंकि अगर ये राष्ट्रवाद की बात ज्यादातर अगर इन चुनावों में कर रहे हैं तो केयरफुली उन्होंने कहीं ना कहीं रिसर्च किया होगा, उनको लगा होगा कि ये मुद्दा ज्यादा अच्छा रहेगा, इससे हमें रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। जब BJP को लगता है कि हमें वहाँ की लोकल लैंग्वेज बोलनी है तो जनता का अभिवादन और अपने भाषण, अपनी RALLY की शुरुआत वहाँ की लोकल लैंग्वेज में करते हैं मोदी जी। अच्छी है बुरी, अच्छी ही है, बुरी नहीं है, ये सारी पार्टियों को करना चाहिए। तो कौन सी चीज देखिए, कौन से मरीज के ऊपर कौन सी दवा सूट सूट करेगी, पॉलिटिक्स के हिसाब से ये करना चाहिए।
और इस बीच में एक एक अपडेट दे दूँ लोगों को कि सोनीपत के निजामपुर माजरा में ग्रामीणों ने गली में गंदगी और सरपंच में चौपाल गिराने का आरोप लगाते हुए चुनाव का बहिष्कार किया। अलग अलग जगहों पर लोगों के अपने मुद्दे होते हैं, जिसकी वजह से अक्सर कई चुनाव में ऐसी खबरें हम आपको दिखाते हैं, आप देखते रहते हैं कि कैसे लोगों का रोष है, कैसे लोगों का गुस्सा है। आप दरअसल गली बनाने की जो मांग थी वो पूरी नहीं हुई, इस वजह से सरकार और प्रशासन के खिलाफ में लोगों की नाराजगी और कुछ इस तरीके से सोनीपत में ग्रामीणों ने मतदान का बहिष्कार किया और जमकर के नारेबाजी की। लोकसभा चुनाव में भी गली बनाने की बात सरपंच ने कही, लेकिन अभी तक बनवाया नहीं गया। ये बातें जो कि वहाँ के लोग कह रहे हैं, हमें गंदगी में रहने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है, जाहिर तौर पर मुश्किलें हैं और ऐसे में जनता के पास क्या एक ही हथियार कि साहब चुनाव नहीं देंगे, आ, चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगे। मगर आ, समीर जी, क्या जनता का एक ये विकल्प और ये ये तस्वीरें, ये जो इसी तस्वीर के आधार पर जनता का दरअसल रोष उस इलाके का है जहां पर लोगों का ये गुस्सा इस वक्त दिख रहा है। सलमान खान
That hasn't really, you know, moved people from their houses.
Hmm. I think I think a lot more people should come and vote. It's it's very important, very important. Thank you.
Thank you so much, sir.
तो मुंबई में सलमान खान अपने घर से निकल करके वोटिंग करने के लिए पहुंचे, अपने मत का प्रयोग करने के लिए। उसके बाद में पत्रकारों से बातचीत करते हुए लोगों को प्रोत्साहित करते करने करते हुए उन्होंने कहा कि आप लोग जो कि वोट डालने के लिए ना जा सके हो, लोग घरों से निकलिए अपने अपने इलाके का विकास के लिए और अच्छा नेता चुनिए। और आर नाइन की भी यही अपील है कि आप वो लोग जो कि अपने घरों से जिनका वोट है नहीं निकल सके हैं, जरूर निकलिए, क्योंकि ये मौका पांच साल के बाद आएगा, क्योंकि यह आपका हक ही नहीं, यह आपकी जिम्मेदारी भी है। अपने मत का जरूर प्रयोग कीजिए, जो अच्छा आपको प्रत्याशी लगे, जिस भी पार्टी के फेवर में आप चाहें, आप वोट जरूर कीजिए। समीर जी, ये जो अभी हरियाणा के सोनीपत के लोगों का गुस्सा हमने स्क्रीन पर देखा, जनता के पास में एक जो एक हथियार है चुनाव, वोट देने का, वोट ना देने का, क्या ये विकल्प ठीक है जनता के हितों के लिए या इसका सॉल्यूशन कुछ और होना चाहिए? वोट का बहिष्कार कर दिया, उसका असर किस तौर पर पड़ेगा उनकी जिंदगी पर, उनके लोगों पर, उनके समाज पर या फिर वहां के प्रत्याशियों पर?
बिल्कुल मुझे लगता है बिल्कुल ग्रामीणों को इस वोट के बहिष्कार से बचना चाहिए। ठीक है, हो सकता है इनकी समस्या लंबे समय से पेंडिंग हो, पेंडिंग रही हो और उसके ऊपर ध्यान न दिया जा रहा हो, लेकिन वोट का बहिष्कार करके वो मुझे लग रहा है अपने हितों का और अपने अधिकारों का नुकसान कर रहे हैं। उन्हें वोट करना चाहिए और अपना जो भी आंदोलन है और जो जो भी संबंधित वहाँ के अधिकारी है उनसे चर्चा करके समस्या का समाधान निकालना चाहिए, लेकिन वोट का बहिष्कार किसी भी स्थिति में नहीं करना चाहिए।
और ऐसे में अनिरुद्ध सिंह जी, ये आक्रोश चुनाव के दिन जाहिर तौर पर सोच समझ करके वहां के लोगों ने लिया होगा, बोले कि पहले हमने सरपंच को बोला, विधायक को बोला, वहां के सांसद को बोला, लेकिन स्थिति वैसी की वैसी ही है, हमारी जिंदगी में बदलाव नहीं हो रहा, बाकी सब कुछ बदल रहा है।
देखिए, चुनाव का आज का दिन है और मैं इस चैनल के माध्यम से उन लोगों से यही अपील करूंगा, उनको वोट के अपने अधिकार का प्रयोग करना चाहिए। वो किसको देते हैं किसको नहीं देते वो उनका अधिकार है, लेकिन अपने वोट का अधिकार का प्रयोग करना चाहिए, अपनी ताकत को बताना चाहिए कि हमारे पास ये वोट है और हम किसको दे सकते हैं किसको नहीं दे सकते, उनका अपना अधिकार है, लेकिन वोट जरूर देना चाहिए क्योंकि सबसे बड़ा अधिकार है ये।
डॉक्टर जी जी डॉक्टर अनामिका जी, मौका तो ये तस्वीर आपको दे रही है कुछ बोलने को।
देखिए, अभी भाई साहब कह रहे थे कि मैं हरियाणा पे बात नहीं कर रही हूँ और महाराष्ट्र पे बात नहीं कर रही हूँ, तो ये जो है जिस तरीके इन्होंने वोट का जो बहिष्कार किया है, क्योंकि ये मौजूदा सरकार से ये लोग त्रस्त आ गए। आप पाँच साल की खट्टर सरकार ने, लेकिन
मगर इस एक तस्वीर के आधार पर आप पूरी सरकार
बिल्कुल आरोप
नहीं,
के ऊपर तो नहीं लगा सकते
नहीं लगा सकते।
आप नहीं, आप पाँच साल की खट्टर सरकार ने कौन सी नई योजनाएं इन्होंने शुरू की, आप ये बताइए।
ना।
कौन सा विकास का इन्होंने काम किया हरियाणा में?
कौन सा इन्होंने महिला सुरक्षा की बात HARYANA उन्होंने नारा दिया था, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। तो आप देखिए कि HARYANA में कितनी बेटियाँ सुरक्षित हैं।
नहीं तो क्या
अभी पिछले दिनों
आप अनुपात देखिए कितना बढ़ गया, अनुपात
CONGRESS पार्टी को, क्या CONGRESS
पिछले दिनों पिछले दिनों
वहाँ देखिए,
पार्टी को
भाई
आप वहाँ का
मनोहर
साहब,
लिंगानुपात देखिए।
सरकार में कोई अच्छा काम दिखा ही नहीं?
पिछले दिनों एक एक छात्रा कोचिंग के लिए जा रही थी, उनका गैंग रेप हुआ, उसमें अभी तक जो सैन्यकर्मी आरोपित थे, अभी तक उनमें से एक की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। तो क्या ये सरकार का फेल्योर नहीं है? आप बताइए।
जब्बार जी, मैं कहना चाहता हूँ कि HARYANA सरकार में आ, मैडम जो बोल रही है उनके मुद्दे अपनी जगह हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन खट्टर सरकार का है कि उन्होंने एक भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन दिया है, जो लूट का संस्थागत अड्डा बन गया था HARYANA, कि जहाँ बिना बदली, बिना खर्चे के, बिना पैसों के कोई ट्रांसफ़र नहीं होते थे, शिक्षकों के भर्तियों में, ट्रांसफ़र में, नियुक्ति में जिस हिसाब से पैसा लिया जाता था, उस व्यवस्था को उन्होंने बहुत पारदर्शी किया। और मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से उन्होंने एक भ्रष्ट भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन देने की कोशिश की है और जिसमें लगभग वह पूरी तरह सफल रहे, मुझे लग रहा है एक बहुत बड़ा ये क्रेडिट है उनके हित में और यही उनके पक्ष में मतदान करने जा रहा है और उसी आधार पर उनकी सरकार फिर से बनेगी। जनता ये बात को समझती है कि भले ही हमारे एक दो काम ना हो, लेकिन देश को लूटने और प्रदेश को लूटने वाली सरकार कभी लौट के ना आए। जनता इस बात को बहुत भली बात समझती है।
और सवाल यही है डॉक्टर अनामिका जी कि सिर्फ वर्बली कहने से नहीं होगा ना, जनता में विश्वास पैदा करना है तो उन तथ्यों को सामने लेकर के आइए। आप क्या करते हैं कि आरोप लगा देते हैं मगर तथ्य सामने नहीं लाते। अगर भ्रष्टाचार के केसेस हैं, आरोप हैं, दूसरी चीजें हैं, तो आप लोग उनको भुना क्यों नहीं सके?
देखिए, अभी मौजूदा चुनाव में जनता इस बार वोट करेगी विकास के नाम पे। ये क्यों नहीं विकास के नाम पे भाजपा सरकार क्यों नहीं वोट मांग रही है? कहाँ गया इनका विकास का मुद्दा? जिस तरीके अभी भाई साहब बोल रहे थे मिश्रा जी कि पिछले चुनावों में प्रधानमंत्री जी ने लोकल मुद्दों को इस बार उन्होंने, आप भी यही हैं और हम भी यही हैं, बिल्कुल ही नहीं।
अगर अगर इस चुनाव में भी BJP सत्ता बचा लेती है HARYANA के अंदर, बचा लेती है, तो इसका मतलब यही होगा कि विकास विकास के नाम पर ही वोट किया। आप मानेंगी?
पहले जो सरकार थी वो विनाश की सरकार थी और अब जो सरकार आएगी वो वाकई विकास की सरकार होगी।
आप मानेंगी?
आप देखेंगे, आप भी यही है, मैं भी यही हूँ इस चैनल के माध्यम से कि HARYANA की जनता इस बार मुंहतोड़ जवाब देने वाले हैं।
2014 के लोकसभा चुनाव को आप क्या कहेंगे नतीजों को? विकास की बुनियाद पर जनता ने वोट नहीं किया,
देखिए, निश्चित रूप से जनता बदलाव चाहती है। एक मैं इस बात से कहने में कहीं गुरेज नहीं करूंगी कि 2014 में लोगों ने मोदी लहर पे वोट दिया, लेकिन पाँच साल में ये जो मोदी लहर थी ये देश में कोई करिश्मा नहीं कर पाई।
मगर उससे बड़ा रिजल्ट BJP लेकर के आई 2019 में।
ये लोगों की, लेकिन आप अभी देखेंगे 19 में अभी आप क्या कहेंगे, इन्हीं के एक मंत्री ने अभी कहा है कि वोट तो कहीं भी किसी भी बटन पे दबाओगे वोट तो कमल पे ही जाएगा।
ठीक है,
तो आप इस बात को क्या कहेंगे? और इस बात पे चुनाव आयोग की चुप्पी,
उसका कहने का तात्पर्य
मगर मगर
तो क्या आप कहेंगे?
समझिए मैडम, उसका मतलब ये
नहीं,
मगर
नहीं है कि
आप बताइए, आप बोलिए, आप
मगर मगर आप आप
आप उसका उसका कहने का तात्पर्य
निरुद्ध जी है, BJP
इशारा कर रहे हैं कि
समझिए।
से हैं, तो क्या
ईवीएम अभी भी ईवीएम में अभी अभी भी गड़बड़ी है।
इसका मतलब ये नहीं है कि ईवीएम के अंदर कुछ गड़बड़ी है, इसका मतलब ये है कि जनता BJP को वोट देने जा रही है।
बिल्कुल, प्रशासन का जिस तरीके से ये दुरुपयोग कर रहे हैं, पिछले पंद्रह सालों में यूपीए सरकार के दौरान कभी भी प्रशासन को का इतना दुरुपयोग नहीं किया।
भैया वायनाड में कैसे चुनाव जीते?
आप देखिए हरियाणा में अभी आप देखिए, आपने एक भी लोकल मुद्दे क्या लिए? मुख्यमंत्री जी ने, खट्टर सरकार ने या जो भी नेता गए, क्या उन्होंने लोकल मुद्दे उठाए? वो तो खुद देश की बात कर रहे हैं, पानी लाने पे कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान से पानी छीन के ला देंगे। क्या ये बयान शोभा देते हैं? उन्होंने एक भी वहां के जन सुविधाओं से जुड़े हुए क्या हरियाणा की जनता के वहां के मुद्दे उठाए?
नहीं तो क्या क्या जो मैनिफेस्टो जारी किए गए वो जनता से जुड़े हुए मुद्दे उसमें नहीं है? उसी इलाके से जुड़े हुए मुद्दे हैं सारे मुद्दे।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। ये जनता को छलने का काम कर रहे हैं, इन्होंने देश को बांटने का काम किया। अभी ये आजादी की बात कर रहे थे, राज्यों के चुनाव में भी इन्होंने
अनामिका जी, राज्यों के चुनाव हैं और ऐसे में जनता के बीच में, जनता के बीच में आप लोगों ने जाकर के क्या उस स्तर पर मेहनत की है?
इन्होंने कौन सा हरियाणा का, हरियाणा का कौन सा इन्होंने लोकल मुद्दा उठाया?
जब BJP चुनावी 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 तैयारी में जुटी हुई थी, आप लोगों की पार्टी में सन्नाटा मचा हुआ था।
अनामिका जी, अगर पांच साल जनता के काम नहीं करते तो 2019 में 10 की 10 सीटें हरियाणा में कैसे मिल गई?
ठीक है, ठीक
तो यदि तो फिर आपको अभी पांच साल ठीक है, आपकी पांच साल की सरकार रही, तो इस बार जो आपके जो मौजूदा विधायक थे उनकी क्यों टिकट काटी गई, क्या आप बताएंगे?
नहीं, मैं बता रहा हूं,
क्या आप ये मानते हैं, क्या भाजपा के ये मानते हैं कि वो नालायक थे, वो वो काम नहीं कर पाए, वो जनता की उम्मीदों पे खरे नहीं उतर पाए,
ये अरे मैडम, टिकट काटने का इससे कोई लेना देना नहीं है। किसी भी प्रजातांत्रिक पार्टी में, किसी भी कैडर बेस्ड पार्टी में किसको टिकट देना न देना ये संगठन का काम है।
ठीक है।
जब
कहीं ना कहीं उनको डर था, इसीलिए उन्होंने वो सेलिब्रिटी दाव खेल रही है BJP, बस और
एक मिश्रा जी,
मैडम, किसी भी किसी भी प्रजातांत्रिक पार्टी में, किसी भी कैडर बेस्ड पार्टी में तो पार्टी का अधिकार है, पार्टी का नेतृत्व का अधिकार है कि किसे टिकट देना हो किसी न देना है, पार्टी डिसाइड करती है।
कुछ नहीं कर रही है।
भाजपा के अंदर थोड़ी पैसे देकर टिकट लिए जाते हैं कि आदमी पूरे भ्रष्टाचार में डूबा रहा उसके बाद वो चुनाव लड़ेगा।
नहीं तो विकास के नाम पे ना, विकास के नाम पे वोट मांगे ना, ये हरियाणा में विकास के नाम पे वोट मांगे, सड़कों के नाम पे वोट मांगे, स्वास्थ्य सुरक्षा के नाम पे वोट मांगे, तो
नहीं नहीं, देखिए सर, मैं मैं आपको बताता हूं, भाजपा के जितने भी मंत्री मिनिस्टर हैं, कई बार उन्होंने खुल्लम खुल्ला ये बोला है कि हमारे लिए सबसे बड़ा फैक्टर है विनेबिलिटी। अगर पैराशूट कैंडिडेट कोई आता है, मैं इस चीज को नहीं बोलता हूं कि पैसे लेकर के किए जा रहे हैं, लेकिन विनेबिलिटी को सबसे टॉप प्रायोरिटी पे भाजपा में रखा जाता है। ये मेरा स्टेटमेंट नहीं है, अभी हाल ही में कुछ कई मिनिस्टर्स लोगों ने ये बोला था। तो उनको लगता है कि भाई हमें, मैंने बोला चुनाव जीतना सबसे बड़ी, स्पेशली भाजपा जिस हिसाब से एग्रेसिव है, उसका सबसे बड़ा प्राथमिक लक्ष्य होता है चुनाव जीतना, क्योंकि चुनाव कोई गलत नहीं है, मैं गलत नहीं बोल रहा हूं, लेकिन एक ये भी होता है कि अगर किसी ने 20 साल से वहां पे काम किया है तो ये नैतिकता की बात है कि उसको आगे बढ़ाया जाए।
इसमें कुछ गलत भी नहीं है ना।
अब विनिबिलिटी फैक्टर को देख करके मजबूर हो जाती हैं पार्टियां, उनको लगता है कि ये आदमी चुनाव जिता सकता है तो वो वहां पे उनको जो है टिकट दे देते हैं। पहली चीज। एक दो और चीजें होती हैं, एंटी इनकम्बेंसी वगैरह को अगर किसी ने गलत काम किया, अच्छा परफॉर्म नहीं किया विधायक ने, तो उसको रिप्लेस करने का भी ये एक तरीका होता है कि विनिबिलिटी फैक्टर भी हो और वो बुरी चीजों को हटा भी दे। एक चीज जब्बार मैं आपको बहुत बोलना चाहता हूं, भारतीय चुनाव जो होता है कैसे जीता जाता है, किन किन फैक्टर्स को, अगर आप पाई चार्ट बनाए ना तो उसमें सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन होता है, मैं बोलता हूं हम लोग भारतवासी जितने भी हैं बड़े भावना प्रधान लोग हैं।
जी
मैं आपको बताऊं, पॉलिटिक्स अपने आप में एक बहुत भावना प्रधान एक्टिविटी है, इसीलिए रातों रात अगर कोई घटना हो गई तो लोगों की भावनाएं बदल जाती हैं, एक तरफ से दूसरे तरफ वोट जो है चला जा, जाता है। ये सोचना चाहिए। मैं आपको ये बोलूं, अखिलेश यादव जी क्लेम करते थे कि उन्होंने बहुत अच्छा विकास किया, हाईवे वगैरह बनाया, लेकिन उनकी जीत नहीं हुई, तो शायद ये उन्होंने ये माना था कि हाँ भाई भावना का बहुत बड़ा रोल। भारतवंश की, भारतवर्ष की ये विशेषता रही है कि यहाँ भावना आप देखिए हजारों साल से बड़ी प्रधान रही है, बड़ी प्रधान रही है। आप बोलेंगे तो मैं इसके एग्जाम्पल भी,
यानी कि मौजूदा वक्त में चुनाव जीतना है कि जो जनता के सियासी नब्ज को या नब्ज को समझना जरूरी है, और उसमें और उसमें CONGRESS पूरे तौर पर फेल है या विपक्ष फेल है।
उसके पीछे साइंटिफिक रीजन है ना। देखिए हम, हम आदमी हैं, हम इंसान हैं, हम, हम जो है मतलब एक जीव हैं, और जीव में हमारी पूरी बॉडी को कौन, भावना ही तो हमारी पूरी बॉडी को गवर्न करती है, बहुत बड़ा रोल होता है। इसीलिए मैं बोलता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की ये एक एज है, अगर वो राष्ट्रवाद को यूज कर रहे हैं, प्रयोग में ला रहे हैं, मुद्दे बना रहे हैं, उसके लिए कोई बुराई नहीं है, राष्ट्रवाद होना चाहिए। सारी पार्टियां राष्ट्र, राष्ट्रवाद के इतर तो आप जा ही नहीं सकते हो। अगर राष्ट्रवाद का कॉन्सेप्ट नहीं रहा तो राष्ट्र का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो आइडियोलॉजी का कॉन्सेप्ट नहीं है,
ठीक है, और
देखिए
तब तो ये देश का
और ऐसे
मैं आपकी बात से
कॉन्सेप्ट
में ऐसे
मिश्रा जी
नहीं है।
में समीर जी, ऐसे में जी जी।
मिश्रा जी को एक मैं एक मिनट में मिश्रा जी को जवाब दे दूं। आपका कहना बिल्कुल सही है कि भावनाओं के आधार पर चुनाव जीता जाता है, लेकिन खाली ही भावनाओं के दम पे सरकार लंबे समय तक टिक नहीं पाती।
मैंने सर मेजर रोल बोला है, एक ओवरनाइट जो चेंज होता है वो भावना के कारण होता है सर।
हाँ बिल्कुल, मैं आपको इसी का एक वही बिल्कुल इसी का उदाहरण मैं दे देता हूं कि इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था 71 में, 71 में 72 में भयंकर प्रचंड बहुमत से इंदिरा गांधी जीत के आई गरीबी हटाओ के नारे पे। वो इसी भावना का नारा था कि भाई देश से गरीबी हटेगी, लेकिन पांच साल के अंदर जिस हिसाब से तानाशाही और भ्रष्टाचार पनपा कि अगले पांच साल बाद इंदिरा गांधी को चुनाव हारना पड़ा, मतलब खुद चुनाव बिल्कुल, तो भावना एक मुद्दा हो सकता है कि ठीक है, लेकिन डिलीवर भी करना पड़ता है उसके संग।
वो एक डिफरेंट चीज है। आप विकास कितना करते हो, अपने मुद्दे को फुलफिलमेंट, फुलफिलमेंट कितना, ऐसे तो BJP को भी देखेंगे तो पच्चीसों अपने वादे को ये पूरा नहीं कर पाए। कोई भी पार्टी 100% अपने वादों को खरा जो है मूर्त रूप नहीं दे पाती है। आप किसी पार्टी की बात करिए, उनके मैनिफेस्टो को उठा के देख लीजिए।
लेकिन जनता के बीच में ये मैसेज तो चला जाए कि आदमी ईमानदार ईमानदार कोशिश कर रहा है।
हाँ
मोदी जी के प्रति जो ईमानदार की जो लोगों के बीच में छवि है कि आदमी ने भाई नोटबंदी करी तो इसकी नीयत साफ है, यह देश भ्रष्टाचार मुक्त करना चाहता है।
देखिए भाई, ये नहीं नहीं, ये सब एक अच्छी चीज है। मैं बोल रहा हूं ईमानदार होना, इसका तो मैं खिलाफत नहीं कर रहा हूं ना। और ऐसा भी नहीं है कि केवल भाजपा में ही ईमानदार है, दूसरी पार्टियों में ईमानदार, ईमानदारी के पैरामीटर पे देखेंगे तो सबसे बड़ा ईमानदार आदमी मैं लाल बहादुर शास्त्री को मानता हूं, चाहे भाजपा या इंडिविजुअल मेरा वो है, उनके जैसा ईमानदार और त्यागी आदमी नहीं है, ना भाजपा में मिलेगा ना CONGRESS में। और मैं तो ये भी बोलता हूं, ना भूतो ना भविष्यत, ना पास्ट में कोई हुआ है और भविष्य में भी मुझे नहीं दिखता है कि आने वाली नस्लें उनके जैसा त्याग से परिपूर्ण कोई राजनीतिज्ञ दे पाएगा, जो कि पैदल जाता हो और नदी को पढ़ने के लिए नदी को पार करके जाता हो और धोती फट गई हो तो दर्जी से न सिलवा के प्राइम मिनिस्टर रहते हुए खुद सिल करके और दूसरों को ये बोलने के पहले कि एक टाइम खाओ, खुद पहले वो उपवास करते हैं। इसीलिए मैंने एक वर्ड यूज किया है, ना भूतो ना भविष्यति।
ठीक है,
राजनीति और दल, दलगत पार्टी से हट करके आप देखिए, मेरे कहने का मैंने एक टर्म यूज किया है sir, mathematical, that is the pie chart, and meaning of pie chart the different composition and percentage share. If you go for that, I still think कि देश को चलाने में, स्पेशली चुनाव जीतने में पॉजिटिव भावनाओं का बहुत बड़ा रोल होता
ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक,
योगदान।
है।
ठीक है। जाहिर तौर पर भावनाएं, मुद्दे, जनता से जुड़े हुए वो मुद्दे जिनके बुनियाद पर जनता किसी के पक्ष में अपना समर्थन देती है या किसी से अपना समर्थन वापस खींचती है, मगर इन चीजों को कैसे मैनेज किया जाए, जमीनी स्तर पर किस ताने बाने के साथ में उतारा जाए और उसका असर जमीनी स्तर पर जनता कैसे उस पर यकीन करे, भरोसा करे और कैसे उस पार्टी या उस लीडर के साथ में जाए। ये एक चुनावी मैनेजमेंट जो अपने आप में जाहिर तौर पर मौजूदा वक्त की सियासत में सबसे ज्यादा कारगर साबित हो रहा है।